अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, welcome back with another video of Capital Smart City. आज हम capital smart city के हवाले से जितने मेजर सवाल होते हैं capital smart city में ओवरऑल डेवलपमेंट का स्टेटस, ओवरसीज़ प्राइम में डेवलपमेंट का स्टेटस, ओवरसीज़ ईस्ट में, ओवरसीज़ सेंट्रल की बैलेटिंग को लेके एंड इंटरचेंज को लेके और Executive Block की डेवलपमेंट को लेके तमाम सवाल के जवाब मलिक असलम साहब जो चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर है capital smart city के, उनसे पूछने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा जो Lahore Smart City में डेवलपमेंट हो रही है और इतना क्विक फेज़ में सिक्स मंथ्स के अंदर अंदर पोजेशन ऑफर किया है Lahore Smart City में, उसके हवाले से बात करेंगे। तो मिलते हैं मलिक साहब से, उनसे पूछते हैं इन सवालात के जवाब के उनका इस बारे में क्या ख्याल है।
बहुत शुक्रिया रिजवान साहब। मैं आपकी ना वीडियो को बड़ा देखता हूँ, शौक गौर से और शौक़ से देखता हूँ, और मुझे खुशी है कि आप ने ये कदम उठाया है और मैं कोशिश करूँगा कि आपको सही सही जवाब दूँ सब चीज़ों का। देखिए, हमने जो है ना ट्वेंटी ट्वेंटी टू जो है ये हमने पहले से ही अनाउंस किया हुआ है कि ये smart city ईयर है, इसे this is a smart year for us अल्हम्दुलिल्लाह। और इसमें दोनों प्रोजेक्ट Lahore Smart City भी और capital smart city दोनों बहुत आगे जाने वाले हैं। इसकी तफसील जो आप अगले मुझसे क्वेश्चन बात करेंगे मेरा ख्याल उसमें आ जाएंगी, और बाकी मैं सबसे आखिर में फिर आपको चीज़ों को मतलब बताऊंगा।
चलिए सर। सर मेरा अगला सवाल ये कि C S C and L S C, capital smart city और Lahore Smart City दोनों एच एल के प्रोजेक्ट हैं। एच एल का पाकिस्तान में सेवेंटी टू ईयर्स एक बहुत बड़ा नाम है, फिर भी एल एस सी जो है उसकी आम मेंबर्स की बात करें या इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, पोजेशन की बात करें, जो पेस है वो बहुत ज़्यादा है as compare to C S C. तो सर सी एस सी और एल एस सी में दोनों में आप इसका इसमें आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, किस एंगल से देखते हैं दोनों को?
देखिए, हमारा जो सिग्नेचर प्रोजेक्ट है वो capital smart city है, और जो हम फर्स्ट टाइम smart city का कंसेप्ट लेके आए थे वो capital smart city Islamabad से लेके आए थे। अब चूँकि ये जो कंसेप्ट है ये इस्टेब्लिश हो चुका है और उसको स्टार्ट में हमें दो साल लगे इसको ब्रांड को बनाते हुए, और अब दो चूँकि ये बन चुका है तो लाहौर में हमें वो आसानी हुई सेल करने में भी और उसको डेवलप करने में भी। हाउएवर लाहौर में जो कि डिमांड बहुत ज़्यादा है, प्रेशर बहुत ज़्यादा है। हम जब ट्वेंटी एटीन में सेल कर रहे थे capital smart city, तो जितने हमारे प्लॉट सेल हो रहे थे यूके यूरोप में, इस्लामाबाद में, उससे डबल डिमांड आ रही थी कि लाहौर में आप कब लेके आएंगे। तो वो हमारा बड़ा एक शौक़ भी था और चूँकि प्रेशर भी था हमारा, और ये बहुत पहले से एक विजन तैयार हुई हुई थी लाहौर की, इसलिए उसको इम्प्लीमेंटेशन में ज़रा आसानी थी हमारे लिए, और चूँकि कंसेप्ट पहले से अवेलेबल था तो इसलिए थोड़ा सा आपको फ़ील हो रहा है, मगर प्रोग्रेस हमारी capital smart city की बहुत ज़्यादा है माशाल्लाह। और वहाँ जो अभी डेवलपमेंट अंडर डेवलपमेंट एरिया है वो थोड़ा है, और एज़ कम्पेयर टू इस्लामाबाद वो वन टेंथ है।
ओके।
टेन टाइम ज़्यादा लैंड पे काम हो रहा है इस्लामाबाद में और ऑफ कोर्स जहाँ यहाँ एफर्ट ज़्यादा चाहिए, कट फिल ज़्यादा है और जो टफ एरिया है और उसमें जो हमारे सपोर्टिंग प्रोजेक्ट हैं, जिस जिस तरह गाल्फ कोर्स हैं, ला मायर हैं और वो भी हमें साथ करने पड़ रहे हैं, तो इसलिए थोड़ा सा आपको फील हो रहा है कि ये प्रोग्रेस लो है। अदरवाइज़ मेरे ख्याल में दोनों जगह पे प्रोग्रेस हमारी बेहतर है और एडवांस है माशाल्लाह।
चलिए सर, नेक्स्ट क्वेश्चन जो सबसे ज़्यादा कॉमन सुनने को मिलता है कि capital smart city जो है इसके अंदर अगर प्रेफरेंस की बात करें तो overseas block जो है वो बहुत ज़्यादा प्रेफर्ड ब्लॉक है। Out of four district which were initially launched, executive overseas east, overseas prime, overseas central, then executive one, इनमें से ओवरसीज़ को हमेशा एक प्रेफरेंस के तौर पे देखा जाता है। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि ओवरसीज़ रेमिटेंसेज या इंस्टॉलमेंट बड़े रेगुलरली पे करते हैं, एग्जीक्यूटिव ब्लॉक इंस्टॉलमेंट लेट हैं। ये सोसाइटी आमतौर पर मार्केट में बातें होती हैं कि एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के मेम्बरान की इंस्टॉलमेंट लेट होती हैं, सोसाइटी की तरफ से भी उनको फिर उस तरह से प्रेशराइज नहीं किया जाता। तो क्या अक्सर सवाल होता है कि एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के जो मेम्बरान हैं क्या वो सौतेले हैं कि उनकी डेवलपमेंट उस तरह से नहीं है या वो नाफरमान है कि वो इंस्टॉलमेंट्स पे नहीं करते? तो इस बारे में क्या पॉइंट ऑफ व्यू आपका?
देखें, बात यह है कि हम जो है ना, हमारी एफर्ट जो है ना वो फोकस्ड एफर्ट रही है हमेशा से ही और because of Covid of course बहुत फ़र्क पड़ा है हमें। और आपने देखा होगा कि कोविड में जब लॉकडाउन था, चीज़ें बंद हो गई थी, हमने फिर भी कोशिश की कि अभी जो उसके बाद फिर हमने नाइट शिफ्ट शुरू की और ट्वेंटी फोर आवर काम करके हमने काफ़ी बैकलॉग निकाला भी है।
जी सर।
मगर जो फोकस्ड हमारी एफर्ट थी वो पहले ओवरसीज़ ब्लॉक के लिए थी और मेरा ख्याल है कि within next two three month February में हम बैलेटिंग कर रहे हैं इंशाल्लाह इसी महीने में ओवरसीज़ सेंट्रल की और मई में हम कर रहे हैं ओवरसीज़ प्राइम की।
ओके,
और हमारा फोकस अब जो है ना, इस वक्त जो हमारा फोकस है वो सिर्फ एग्जीक्यूटिव ब्लॉक में है। और आपने देखा होगा हमारे नए मैप पे एग्जीक्यूटिव टू का भी जगह आ चुकी है, उसकी जगह बाई की जा रही है आजकल और एटी परसेंट हम जगह बाई कर चुके हैं। आज से कोई छः महीने पहले जो आपके थे ना क्वेश्चन थे, ओवरसीज़ टू किधर गया, वो कहाँ गायब हो गया, लैंड नहीं है, ये नहीं है। आज आपको लैंड भी नज़र आ रही है, उसकी डेवलपमेंट भी नज़र आ रही है, उसका नया नाम भी ओवरसीज़ सेंट्रल आ गया है और उसकी हम बैलेटिंग भी करने जा रहे हैं।
बिल्कुल।
मैं आपको यकीन दिला रहा हूँ कि अगले पाँच से छः माह में आपको यही सारी सूरत हाल एग्जीक्यूटिव वन के लिए नहीं सिर्फ बल्कि एग्जीक्यूटिव टू की भी लैंड और डेवलपमेंट ऐसी होती हुई नज़र आएगी
आ, सर मेरा प्रीवियस क्वेश्चन का थोड़ा सा एक्सटेंशन है इस क्वेश्चन की कि अब overseas block जो है जिसका पोजीशन बहुत जल्दी है, ओवरसीज़ सेंट्रल माशाल्लाह अगर देखा जाए ऑन मैप तो एग्जीक्यूटिव ब्लॉक और ओवरसीज़ ईस्ट को अगर मिला लिया जाए, इवन तो हारमनी पार्क को भी साथ मिला लें और इवन तो कुछ पार्ट प्राइम का मिला लें तो इक्वल टू अब ओवरसीज़ सेंट्रल है जो बहुत बड़ा डिस्ट्रिक्ट है जिसका पोजीशन एक्सपेक्टेड है कि सितंबर ऑनवर्ड्स स्टार्ट हो जाएगा।
इंशाअल्लाह।
सर उसी क्वेश्चन के लैंड टेरेन के डिफरेंस के अलावा कि अब देखें कि capital smart city और Lahore Smart City में की कंपैरिजन की बात आ जाती है कि लैंड टेरेन के डिफरेंस के अलावा capital smart city को तीन साल में आ, कुछ डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़ा as compare to Lahore smart city, जिसे एक साल में बहुत ज़्यादा एक कह लें कि प्रेफर्ड प्रोजेक्ट के तौर पे पेश किया गया मार्केट में। एंड नो डाउट कि इनकी लैंड टेरेन का डिफरेंस है, ये तो एक कॉमन क्वेश्चन है कि यहाँ पे आपका हिली एरिया है, आपकी खैरी मुरत रेंज है, आपकी प्रॉपर एक यहाँ पे एवरेज एरिया सा बनता है जिसकी टेरेन बहुत डिफरेंट है, और लाहौर की जो टेरेन है वो काफ़ी ज़्यादा लेवल्ड है। तो एक इस डिफरेंस के अलावा क्या रीज़न है कि तीन साल में capital smart city उस तरह से डिलीवर नहीं हुआ, Lahore Smart City साल के अंदर अंदर, विद इन साल नहीं बल्कि in fact I would count the right time, मई में मशीनरी मूव हुई थी, जुलाई में पहले ही ग्राउंड ब्रेकिंग हुई थी, आप साइट पर उस दिन मौजूद थे इटसेल्फ और साइट पे वो पूरा एक इवेंट हुआ था।
जी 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 जी।
तो छः महीने के अंदर लाइक ये out of the blue moon है, पाकिस्तान में ऐसे रियल एस्टेट में नहीं होता। This is a very first incident कि Lahore Smart City का possession within six months offer कर दिया गया है। तो capital smart city का तीन साल में क्या अब तक इशूज़ हैं?
देखिए, ऐसा है कि मैं जरा पहले भी अर्ज़ किया कि हम फर्स्ट टाइम smart city का कंसेप्ट लेके आए थे पाकिस्तान, और उस वक़्त हम खुद भी इसको बड़ा एम्बिशियस सा प्रोग्राम समझ रहे थे कि ये चीज़ें नामुमकिन होंगी पाकिस्तान में लेके आना, मगर with the effort and insistence of our chairman Zahid Rafiq साहब और हमारे जो पार्टनर हैं डिज़ाइन पार्टनर सुरबाना चौरंग और पूरी वर्ल्ड से जो हमने हायर किए हुए consultant, they have made work very hard and वो they have made it possible to bring that concept to Pakistan. उसको कंसेप्ट को बनाने के लिए हमें कम से कम दो साल लगे हैं। ट्वेंटी एटीन से अगर हमने शुरू किया था तो ट्वेंटी ट्वेंटी तक तो हमारा कंसेप्ट ही क्लियर हुआ है और smart city में क्या चीज़ें लेके आ रही हैं, किस जगह लेके आनी है। और फिर उसके बाद कोरोना ने भी इफ़ेक्ट किया हमें, तो उसकी वजह से थोड़ा सा आपको लेट नज़र आ रहा है। अब चूँकि लाहौर में कंसेप्ट हमारा क्लियर हो चुका है, आज ही हमारी मीटिंग हुई है सुरबाना से आज, और वो जो थ्री डी हम बना जो उन्होंने बना के दी है हमें, और जिस तरह वो नज़र आएगा, not not on on video और on three D but on ground वैसे ही नज़र आएगा जिस तरह, क्योंकि हमारा जो प्लान है capital smart city का, वही चीज़ें आपको ग्राउंड में नज़र आ रही हैं, वो हम बना रहे हैं ग्राउंड के ऊपर एग्जैक्टली वो लाहौर में भी वही नज़र नज़र आएगा जो प्लान में है।
हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट।
अगर आप देखेंगे तो ये प्लान बनाना लाहौर का हमारे लिए हमें छः माह लगे हैं, जबकि इस्लामाबाद में डेढ़ साल लगा था इस जगह पहुंचने में। तो इसलिए थोड़ा सा टाइम चूँकि हमें स्टार्ट में ज़्यादा लग गया कंसेप्ट को क्लियर करते करते, और चूँकि लाहौर में कंसेप्ट पहले से क्लियर था तो इसे थोड़ा सा ईजी रहा हमारे लिए। और लैंड ऑफ कोर्स लैंड भी एक प्रॉब्लम है, यहाँ टफ टेरेन है, वहाँ ईजी टेरेन है, और वहाँ पे चूँकि एक पॉलिटिकल प्रेशर भी है हमारे ऊपर, पॉलिटिकल गवर्नमेंट का नहीं है प्रेशर, मगर लोगों का, हमारे अपने लोगों का एक प्रेशर है कि वो हमने डिलीवर जल्दी करना है, वहाँ जल्दी लोगों ने घर बनाने शुरू करने हैं, वहाँ एक प्रेशर ज़्यादा है, उसको भी हमने एब्जॉर्ब करना था। तो इसलिए थोड़ी सी चीज़ें जो हैं वो बेहतर हैं लाहौर में एज़ कम्पेयर टू इस्लामाबाद। मगर यहाँ फिर भी मैं नहीं ये नहीं कहूँगा कि यहाँ हम स्लो हैं या हमने एफर्ट नहीं की, यहाँ एफर्ट उससे ज़्यादा हो रही है।
सर अक्सर ब्रिगेडियर चीमा जो अक्सर जिक्र करते हैं वो कहते हैं कि हम जितने से हमारे चेयरमैन का एक विजन है कि जितने फ्लैगशिप प्रोजेक्ट्स हैं दुनिया में, जो मैं एक प्रोजेक्ट फ्लैगशिप नज़र आता है, जैसे हैराडाइन गोल्फ हो गया, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन गोल्फ कोर्स के हवाले से है, वो चेयरमैन को अच्छा लगा जाहिद साहब को, तो उन्होंने कहा कि ये पाकिस्तान में हम लेके आएंगे अपने प्रोजेक्ट में। सिलिकॉन वैली आज से पहले पाकिस्तान में किसी और सोसाइटी ने स्पेसिफिकली आईटी पे फोकस नहीं किया कि आईटी के लिए आप, आप residential plots, commercial plot sell करते हैं, बट आईटी रिलेटेड जो एक पूरा डिस्ट्रिक्ट रिजर्व करना एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है, वो उसको यहाँ पे लेके आना। इस तरह डिफरेंट चीज़ें हैं, क्रैकनल विलास हो गए और डिफरेंट प्रोजेक्ट्स हो गए जो सिग्नेचर हैं दुनिया में, उन प्रोजेक्ट्स को लेके आ रहे हैं। Sir next question golf course के, गोल्फ कोर्स को इतना तेज़ी से डेवलप किया जा रहा है कि hole number nine, ten, thirteen, twelve, eleven already जो एक्सेस रोड वन के साथ हैं ऑलमोस्ट तकरीबन डिलीवर हो गए हैं। दूसरी साइड से देखें बैक साइड पे तो गोल्फ कोर्स फैसिलिटेशन सेंटर है, इवन दो उसकी जो कंस्ट्रक्शन है फैसिलिटेशन सेंटर की जो I think around ten to fifteen kanal की एक बिल्डिंग होगी, मेंटेनेंस बिल्डिंग होगी, उस पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो गया है।
मेंटेनेंस बिल्डिंग।
तो गोल्फ कोर्स पे इतना ज़्यादा इंसिस्ट और इतना ज़्यादा फोकस किया जा रहा है, इवन दो वो सेलेबल भी नहीं है लेकिन एक सिग्नेचर प्रोजेक्ट है, तो उस पर सर आप क्या कहेंगे?
देखिए, बाज़ दफ़ा ये होता है कि आपको ना बाज़ ऐसे फीचर्स, बाज़ ऐसे सब प्रोजेक्ट जल्दी लेके आने पड़ते हैं जो आम जो हमारे रेजिडेंट होंगे या जो हमारे मेंबर्स होंगे उनकी बेनिफिट के लिए। और गोल्फ कोर्स भी इटसेल्फ ज़ाहिर है एक एनवायरमेंटल फ्रेंडली एक जगह होगी, उसके अंदर जो है वेरी हैवीली जो प्लांट्स लगेंगे और एक खूबसूरत सरीन वहाँ बनेगा जो कि वहाँ लोग रहेंगे, जो अभी लॉन्च करने वाले हैं हमें जो जो विलास हैं गोल्फ कोर्स के, तो उनके लिए एक ये रिक्वायरमेंट है। पूरे जो लोग अभी जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया था कि ट्वेंटी ट्वेंटी टू जो है वो it is a smart year for us, और हमने बहुत सारी फैमिलीज़ को शिफ्ट करना है capital smart city में इस साल में, जो हमारे विलास बन रहे हैं, स्मार्ट विलास बन रहे हैं जो वो, और वो जब लोग आएंगे रहने के लिए तो ज़ाहिर है उनको आ, कोई वहाँ पे इन्वायरमेंट चाहिए। उन इन्वायरमेंट्स के अंदर one of the main feature जो है वो गोल्फ कोर्स है। वहाँ स्कूल होना चाहिए, वहाँ हॉस्पिटल होना चाहिए, ये सब चीज़ें इंशाल्लाह हमने लोगों को देनी है इस साल के अंदर अंदर। तो मार्च से हम वहाँ ग्रासिंग शुरू कर रहे हैं, फ्लावरिंग शुरू कर रहे हैं और प्लस प्लांटेशन शुरू कर रहे हैं गोल्फ कोर्स में। तो by end of this year इंशाअल्लाह ताला तीन से छः होल हमारा हमारा टारगेट है कि हम उसको मुकम्मल करें, और जब आप रहने के लिए वहाँ आएँ तो आपको एक सरीन एरिया और लश ग्रीन एरिया मिले देखने के लिए भी और खेलने के लिए भी।
चल सर एक और क्वेश्चन जो कॉमन यूट्यूब में फोर्टी थ्री थाउजेंड सब्सक्राइबर हैं, जो नाइन्टी नाइन परसेंट लोग जो हैं वो smart city के मेंबर्स हैं, तो मैं चूँकि साइट के अक्सर वीडियोस पोस्ट करता हूँ, साइट की डेवलपमेंट की वीडियोस, तो एक जो कॉमन मैं जो आपके साथ क्वेश्चन भी शेयर कर रहा हूँ ये मेंबर से कंसर्न है जो मुझे रिसीव होते हैं और मैं आके समटाइम फॉरवर्ड करता हूँ। सर बहुत सारे मेम्बरान को एक शिकायत है कि नाइन्टी परसेंट मेंबर की शिकायत करते हैं कि उन्हें ऑनलाइन पोर्टल पे इशू होते हैं। इमरान साहब फाइनेंस वाले वीडियो देख रहे होंगे, मे बी वो बाद में बोलें कि यार इंटरव्यू में जिक्र नहीं करना चाहिए था, बट फाइनेंस के इश्यूज भी हैं कि आपने लेट्स एक मेंबर ने इंस्टॉलमेंट पे की है from the let's say last month और थ्री वीक्स फोर वीक्स गुजरने के बाद भी उस तरह पोर्टल पे रेगुलरली अपडेट नहीं आती और सोसाइटी से डायरेक्ट पैटर्न इस तरह से राब्ता करने का कोई ज़रिया नहीं है। तो सर इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, इसमें थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो सकती है। हमें मोस्टली जो प्रॉब्लम आ रही है ना, जो पोर्टल के अंदर जो आ, आ, मतलब क्विकली जो शो नहीं हो रहा होता, वो कुछ कंट्रीज़ हैं जहाँ से पेमेंट आती है और उसमें छः से आठ हफ्ते लगते हैं। जैसे सऊदी अरब से पेमेंट आए अगर, या कनाडा से आए, या बाज़ दफ़ा अमेरिका से भी आए, तो उसमें काफ़ी सारी if and but आ जाती हैं और वहाँ पे हमें एक्सपीरियंस किया है कि उन लोगों को प्रॉब्लम आ रही है। मगर लोकल जो पेमेंट लोग कर रहे हैं या बाकी यूके वगैरह से, वहाँ इतनी प्रॉब्लम नहीं आ रही।
ये सर, ये स्पेसिफिकली जो क्वेश्चन मैंने शेयर किया है, ये हमारे जो आपकी स्कैंडिनेवियन बेल्ट है, डेनमार्क, नॉर्वे, क्योंकि उस तरफ से ज़्यादा इशू आता है, और दूसरा जो हमारी कनाडा जो
जी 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 कनाडा और सऊदी अरब से, क्योंकि इनके ऊपर ना कोई गालिबन रिस्ट्रिक्शंस हैं या कोई मसला है जो, क्योंकि सारी जो पेमेंट्स हैं ना वो अमेरिका के थ्रू रूट राउट होके आती हैं, जो डॉलर पेमेंट सारी थ्रू अमेरिका आती हैं राउट होके, तो बीच में जो बैंक्स हैं वो बाज़ दफ़ा इन कंट्रीज़ को ज़्यादा चेक कर रहे होते हैं, उन लोगों को चेक कर रहे होते हैं, तो उनको ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है।
और सर इसी
बाकी कंट्रीज़ वालों को इतनी ज़्यादा मसला नहीं है जितना भी जितना है।
सर इसी क्वेश्चन का एक्सटेंशन है कि जो 90 परसेंट मेंबर ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं कि उन्हें इश्यूज आते हैं पोर्टल पे। पोर्टल से मुराद कि मैंने एक तो फाइनेंस का इशू था कि आपकी जो इंस्टॉलमेंट है रेगुलरली अपडेट नहीं होती, वो आपने बता दिया कि रूट हो री रूट हो आती हैं कि यानी कि अमेरिका से पेमेंट आ रही है तो पहले स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान अप्रूव करेगा, देन वो smart city के अकाउंट में शो होगी, तो दैट्स रीजनेबल।
जी जैसे ही
बट जो पोर्टल पे इशू आते हैं, यानी कि स्मार्ट पोर्टल है, मैंने स्मार्ट पोर्टल पे आईडी बनाई है, मुझे आईडी बनाई है तो बाद में वो पासवर्ड ऑटोमेटिकली चेंज हो जाता है। सम टाइम उसमें रेगुलर इशू आते हैं कि मैं आईडी पे हमें हमारे प्लॉट के जो मेंबर्स हैं, मेंबरशिप्स हैं, उसके अगेंस्ट डिटेल्स शो नहीं हो रही होती। तो सर उस पर
जिसमें मेरे पास वैसे कोई कंप्लेन नहीं है, मैं चेक करता हूँ। हमारा जो कस्टमर केयर सेंटर है रियाज मुस्तफ़ा साहब को, ये बहुत पहले थी ऐसी प्रॉब्लम्स, पहले थी, अभी रिसेंटली काफ़ी कम हो चुकी हैं गालिबन। ये मेरा ख्याल है आपका पुराना कोई कंप्लेंट्स हैं आपके पास, अभी फ़िलहाल नहीं हो रही वैसे ये इस वो जो बग्स थे ना हमने रिमूव किए हैं, उसमें ज़ाहिर प्रॉब्लम होते हैं तो हमने रिमूव किए हैं।
ये सर ये मेरा चूँकि आपसे इस तरह डिटेल्ड इंटरव्यू है तो मैंने कहा आपसे
अब रिसेंटली बहुत कम इसमें प्रॉब्लम आ रही हैं। और अगर किसी को प्रॉब्लम है, हमारे वेब पे एक हेल्प पोर्टल अवेलेबल है, हेल्प कॉर्नर है, वहाँ जाके आप उसमें चैट करें तो विद इन फ्यू मिनट्स वो सारा मसला बता देते हैं। लाइव चैट में वो आपको लाइव सारा मसले हल कर देते हैं।
सर नाइन्टी जो हमारे लाहौर के एरियाज़ हैं, लाहौर की बात की जाती है बार बार कि लाहौर के प्रोजेक्ट पे कुछ लोगों का कहना है कि लाहौर के लैंड को बहुत ज़्यादा तेज़ी से डेवलप किया गया, बट लाहौर के लैंड में क्या क्या ओवर सेलिंग का कुछ पार्ट आंसर शामिल है कि जिस तरह से लाहौर की लैंड की बुकिंग आती है और उसके बाद एक सर्टन टाइम के बाद फ़ौरन क्लोज हो जाती है, फिर रेट रिवाइज़ हो जाते हैं और दो दफ़ा रेट रिवाइज़ हुए हैं। और अभी बहुत सारे मेम्बरान को ये चीज़ होती है कि हम पैसे लेके बैठे होते हैं, हम कॉन्टैक्ट करने की कोशिश करते हैं, हमें चीज़ को प्रोडक्ट मिलती नहीं है। तो जो ओवर सेलिंग का फैक्टर है वो ज़ाहिर सी बात इस बात से निगोशिएट हो जाता है, निगेट हो जाता है इस बात से कि अगर हमने बेचना ओवर सेलिंग करनी है तो वो ज़ाहिर सी बात है उसमें चीज़ ऐड नहीं होती। लाहौर को लेके आपका क्या आंसर है कि
देखिए, आपने ना खुद ही सवाल किया, खुद ही जवाब दे दिया है, मगर मैं आपके जवाब को अंडोर्स करता हूँ कि चूँकि हम लैंड और एनओसी के मुताबिक ही सेल कर रहे होते हैं, हमारे हम जो यही मोटो एक लेके चेयरमैन साहब जो है ना हम आए थे मैदान में कि हमने एक तो ओवर सेल नहीं करनी, प्लस हमने डिले नहीं करना, चीज़ों को। और टाइम पे ये नहीं होगा कि आपने प्लॉट लिया है और ये बैलेटिंग हो गई आपको प्लॉट नहीं मिलेगा। प्लाट आपको ज़रूर मिलेगा और वो कहाँ मिलेगा, सिर्फ ये बैलेटिंग होनी है। तो लाहौर में यही वजह है कि डिमांड बहुत ज़्यादा है लाहौर की, बहुत ज़्यादा है। जितने प्लाट हमारे बिक चुके हैं उससे टेन टाइम ज़्यादा as of today demand available है हमारे पास। मगर जैसे ही नई एन ओ सी आएगी, जो कि एक्सपेक्टेड है विद इन फ्यू वीक्स इंशाल्लाह, तो हम वो जितनी भी एन ओ सी होगी उतने ही प्लॉट हम मार्केट में देंगे, उससे ज़्यादा नहीं देंगे प्लॉट।
आ, सर अब मैं दोबारा कैपिटल वापस आता हूँ कि आप capital smart city को चार साल में capital smart city में आपके नज़दीक अभी तक क्या अचीव किया है?
देखिए, मेरा ख्याल है कि चूँकि हमारा जो capital smart city है ना, वो एक फ्लैगशिप और सिग्नेचर प्रोजेक्ट है। आ, जो आइडिया हम लेके आए थे पाकिस्तान में smart city का, वो पहले हमने यहीं से शुरू किया था और हमने अपने कंसेप्ट को पहले क्लियर किया जो कि एक साल लगा। फिर हमें सिलेक्शन ऑफ लैंड जो बड़ी इंपॉर्टेंट थी हमारे लिए, क्योंकि आपने पता है कि जो इस्लामाबाद में पिंडी में जो सेवेंटी परसेंट सोसाइटीज़ हैं उनके पास पानी का इशूज़ हैं। बहुत कम सोसाइटीज़ हैं जिनके पास पानी का इशू नहीं है।
ऐसे
और हमने ये सोचा था कि पानी अवेलेबल हो और कनेक्टिविटी का बड़े इशूज़ हैं, लोगों के पास रास्ते नहीं हैं, दो दो लाख कनाल की सोसाइटीज़ बन रही हैं मगर उनके पास एक छोटी सी रोड जा रही है, मैं नाम नहीं किसी का लूँगा। तो मगर देखें हम हमने ना ये कोशिश की कि कनेक्टिविटी बेहतर हो और पानी अवेलेबल हो, और दोनों चीज़ें माशाल्लाह आपने आपको पता है कि हमारे पास हैं। और मुझे ये पता है कि आप मुझसे आखिर में इंटरचेंज का भी सवाल करेंगे, तो अगर इंटरचेंज हमारा बन जाता है इस साल में, जो कि इंशाल्लाह हो जाएगा मुकम्मल, तो फिर अगले सौ साल कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम हमारी नहीं रहेगी। और चार एंट्री एंट्रीज पॉइंट हमारे पास चक्री रोड से भी होंगी और वहाँ से भी ज़ाहिर है काफ़ी लोग आएंगे। और मेन एक इंटरचेंज हमारा हो चुका है और दूसरा इंटरचेंज हमने अभी अप्लाई किया हुआ है, वो भी इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर से हम उस पर भी फोकस करना शुरू कर रहे हैं। तो एक तो कनेक्टिविटी और दूसरा अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर, दोनों हमारे फोकस थे, दोनों हमारे माशाल्लाह दोनों टारगेट अचीव्ड है। और इसके अलावा देखिए जो स्ट्रेंथ है ना वो लैंड होती है, लैंड की अवेलेबिलिटी होती है। अगर आपको लैंड हो और आप डेवलपमेंट में लेट हो जाएं तो कोई मसला नहीं होता, कभी ना कभी डेवलप हो ही जाती है चीज़।
डेफिनेटली।
जैसे एक सेइंग है ना कि अगर सोना हो तो कढ़ाना मुश्किल नहीं होता फिर। तो लैंड इज़ अवेलेबल। इस वक्त हमारे पास माशाल्लाह साठ हज़ार कनाल से ज़्यादा लैंड अवेलेबल है। और अगर हम ये जो बयाने दिए हुए हैं और होल्ड लैंड की हुई है, it is more than eighty thousand kanal. और चक्री रोड पे जो भी सोसाइटीज़ हैं पूरे इस इलाके में, रीजन में जो भी सोसाइटीज़ हैं, वो सारी इकट्ठी इकट्ठी करें तो वो तीस से चालीस हज़ार कनाल नहीं बनेंगी। और हमारे पास जो लैंड होल्डिंग है, जो एरिया ब्राउन हो चुका है, ये it is more than sixty five sixty six thousand kanal. और जो होल्डिंग है हमारे पास, पॉकेट्स हैं, हमने बयाने भी दिए हुए हैं, वो इस अगर इकट्ठी करें तो अस्सी हज़ार कनाल से ज़्यादा है। इसके अलावा अक्रॉस द मोटरवे जो नया एरिया फ़ेज़ थ्री और फ़ेज़ फोर ऐड करने वाले हैं, वो भी थर्टी फाइव थाउजेंड कनाल हम ले चुके हैं, जो हम ब्राउनिंग शुरू नहीं की।
और उसमें जो पॉकेट्स हैं वो जब ऐड करेंगे तो it will more it will be more than fifty thousand kanal. तो एरिया भी आ रहा है, इसके साथ फेज़ फोर की लैंड भी हम लेने की कोशिश कर रहे हैं। तो in total this will be more than hundred and fifty thousand kanal, more than that इंशाल्लाह।
वाह, इस बात को मैं फुली इंडोर्स कर सकता हूँ
तो ये एक मैं कहता हूँ कि एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि एट सिंगल प्लेस एक ही कम्पैक्ट लैंड अस्सी हज़ार कनाल होना, ये एक बड़ी अचीवमेंट है मेरे ख्याल में। और दो तीन साल में इतनी लैंड इकट्ठी करना पोठोहार एरिया में इस मिरेकल है। तो अगर लैंड है हमारे पास तो इस, इसका मतलब ये है कि बड़ी एफर्ट पीछे रिक्वायर्ड थी जो कि की गई, क्योंकि डिज़ाइन के बड़ी एफर्ट रिक्वायर्ड थी और वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो कंसल्टेंट्स ने बड़ी एफर्ट की और इसमें टेक्निकल नो how डाल के तो जो रिज़ल्ट आपके सामने है वो it is the result of all efforts made by everybody. और ऑफ कोर्स आप लोग भी हमारे साथ हैं, उसको सेल करने में, प्रमोट करने में आप लोगों ने बड़ा बड़ा हार्ड वर्क किया, बड़ा अच्छा टेक्निकल स्किल यूज़ की, तो ये भी माशाल्लाह हमारे लिए एक बड़ा एज़ाज़ है।
सर, लैंड वाली बात को तो मैं हंड्रेड परसेंट इंडोर्स करूँगा, क्योंकि एक मैं फ्री बैठा था तो मैंने ऐसे ही गूगल अर्थ पे मैं नोटिस कर रहा था कि smart city के पास इस वक्त sixty six hundred acre sixty six hundred thirty acre land ऐसी है जो ब्राउन है, यानी around fifty two thousand eight hundred kanal plus minus.
ग्राउंड भी है
ये लैंड वो जो हमारी smart city की साइट पे इस वक्त आपको ब्राउन मिलती है। ये तमाम मेंबर्स जो ये वीडियो देख रहे हैं वो गूगल अर्थ पे जाकर इटसेल्फ आप smart city की लोकेशन डाल के इसको खुद इटसेल्फ टैली कर सकते हैं। स्केल का ऑप्शन होता है, उसमें आप एरिया कवर कर सकते हैं, कितना एकर्स है, कितने किलोमीटर्स पे इस वक्त साइट पे जो ब्राउनिंग हो चुकी है इटसेल्फ उसको टैली कर सकते हैं। सर इसी को लेकर मेरा अगला सवाल है कि साइट पे हमारे पास लैंड मौजूद है, डेवलपमेंट माशाल्लाह बहुत तेज़ हो रही है, ओवरसीज़ प्राइम को within one point two five years almost ending stage पे हम ले आए हैं। अब कमर्शियल्स के बारे में बात करते हैं। कमर्शियल जो हैं smart city के अंदर वो अभी तक कोई, हम रेजिडेंट्स की बात करते हैं, इस वक्त साइट पे तकरीबन नाइन हंड्रेड प्लस विलास बन रहे हैं, कमर्शियल बिल्डिंग बन रही है एक जिसका नाम है लेक व्यू हाइट्स, इसके अलावा एक दूसरी हार्मनी हाइट्स के नाम पे बन रही है जो रेजिडेंशियल अपार्टमेंट बिल्डिंग होगी।
लेक व्यू है।
सर जो दूसरे कमर्शियल्स हैं जैसे मेन बुलेवर्ड पे आएंगे, जो चार मरला आठ मरला या मार्केट प्लॉट्स होंगे, इनकी कमर्शियल कंस्ट्रक्शन कब तक पॉसिबिलिटी है? क्योंकि हॉस्पिटल साइट पे कंस्ट्रक्ट हो रहा है और इसके अलावा दूसरी बात की जाए स्कूल की ऑलरेडी मौजूद है, अभी मेंबर्स नहीं रहते लेकिन स्कूल मौजूद है, मतलब जो उनकी फ्यूचर में बच्चे पढ़ेंगे, मस्जिद मौजूद है। कमर्शियल के बारे में सर आप क्या कहेंगे, कमर्शियल की एक्टिविटी कब से स्टार्ट होने की उम्मीद है
देखिए कमर्शियल का शुरू हो सकती है एनी टाइम। जो लोग, जिन लोगों को की ब्लेटिंग हो चुकी है ओवरसीज़ में या एग्जेक्टिव बी में सी में जिनके प्लॉट हैं, अगर वो चाहते हैं बनाना अपना प्लाजा वगैरह या कुछ भी बना सकते हैं फौरी तौर पे। हम उसको within next two three month हम दे देंगे वो सेशन इंशाल्लाह। वो जी इंशाल्लाह, कोई इशू नहीं है।
कमर्शियल्स के? आ, सर अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वो है Lahore Smart City का छोटा सा कंपैरिजन कि capital smart city में जो बहुत ज़्यादा कॉमन क्वेश्चन आता है रीसेल वैल्यू का, capital smart city की रीसेल वैल्यू जो है comparison to Lahore smart city छः महीने में उसको मल्टीप्लिकेशन फैक्टर अगर काउंट करें तो वहाँ पे बनता है थ्री टाइम्स फोर टाइम्स, यानी थ्री हंड्रेड से फोर हंड्रेड परसेंट कॉमन छः महीने का पोजीशन। अगर साल काउंट करें तो सिक्स हंड्रेड परसेंट तक लोगों ने रिटर्न्स हासिल किए हैं in Lahore smart city. Capital smart city में रीसेल वैल्यू, या I know ये आपकी फील्ड का क्वेश्चन नहीं है, आप ज़्यादा साइट की डेवलपमेंट देखते हैं, that is I that I witness personally कि आपको ढूंढना तो साइट पे ईजी होता है, बहुत फिजिबल होता है, आप साइट पे हमेशा मौजूद होते हैं।
तो इस बारे में क्या कहेंगे कि इनकी रीसेल वैल्यू सीएससी की कब तक बेहतर होने के चांसेस हैं?
देखिए, ये आपने सही कहा, मेरा फील्ड तो नहीं है, मगर मैं अंडरस्टैंड कर रहा हूँ कि लाहौर में अभी ना स्टार्ट चूँकि है ना, तो लोगों ने पैसे एक या दो किस्तें दी हुई हैं। जब वो सेल करते हैं थोड़ा से ओन पे तो वो जब रेशो है वो काफ़ी बड़ी नज़र आ जाती है आपको, जबकि यहाँ पे लोगों ने मोर देन फिफ्टी परसेंट पैसे दिए हुए हैं, जब उसको सेल करेंगे तो दो लाख ओन अगर हुआ भी तो वो आपको रेशो में बड़ा कम नज़र आएगा।
डेफिनेटली
ऐसी बात नहीं है कि ओन नहीं है, ओन काफ़ी ज़्यादा है यहाँ भी, मगर ओन जो है वो as compare to paid amount कम है, मगर as to as far as amount is concern वो काफ़ी है अल्हम्दुलिल्लाह।
कम है डेफिनेटली।
मगर मैं ये कहना चाह रहा हूँ दोबारा कि इंटरचेंज जो कि सीक्रेट नहीं है, आप लोगों के ज़रिए ही सारी बात आउट हुई है, क्योंकि हम तो अनाउंस कर नहीं सकते थे पहले, एन एच ए के लिए हमें बाउंड किया हुआ था, मगर आप लोगों ने किसी ने कोशिश करके यूके से वो
शहरियार भाई वो क्लाइंट है मेरे, उन्होंने वो शेयर किया, मैंने आपसे वो शेयर भी किया था फिफ्टीन जनवरी का।
क्लाइंटों ने हाँ वो ढूंढ लिया तो कि ये सारा उनको आंसर भी मिल गया, एन एच ए ने अनाउंस कर दिया कि हमारा हो चुका है। मेरा ख्याल है कि that will be a key a big jump in the prices of Capital Smart City. जैसे ही वो साइट पे शुरू होगा बनना, जो कि बहुत देर नहीं रहेगी अब, तो ये प्राइसेस काफ़ी जंप करेंगी और फिर इसका जो प्रॉफिट है will be more than Lahore इंशाल्लाह।
सर अगला इंशाल्लाह। सर अगला क्वेश्चन है वो है सिलिकॉन वैली को लेके कि सिलिकॉन वैली जो है उसका क्या कॉन्सेप्ट है कि सिलिकॉन वैली सोसाइटीज़ के अंदर आमतौर पे मैंने आप किसी भी रिनाउंड सोसाइटी पाकिस्तान में नाम लें या गवर्नमेंट सोसाइटी प्रोजेक्ट का नाम लें तो गवर्नमेंट इस पे इस प्रोडक्ट पे इतना फोकस नहीं है। smart city को क्या सूझी कि उन्होंने एक पूरा एरिया डिस्ट्रिक्ट जिसकी बहुत बड़ी लैंड है, आप मास्टर प्लान पे देखें तो बहुत बड़ा एरिया जो रिजर्व है सिलिकॉन वैली के लिए, तो सर
देखिए इसमें ना इसकी दो मेन रीज़न्स हैं। नंबर वन तो मेन रीज़न ये है कि चूँकि हम smart city लेके आ रहे हैं पाकिस्तान में फ़र्स्ट टाइम, तो इसको हमने करना है सेल्फ सस्टेनेबल। जब हम उसको करते हैं ना सेल्फ सस्टेनेबल कहते हैं, तो इसमें हर तरह के लोगों के लिए एक वर्क स्पेस भी हमने प्रोवाइड करनी है और फ्यूचर जो है वो आईटी का है। अब चीज़ें आईटी से आगे पहुंच गई हैं, आईओटी हो गई हैं, फिर एआई पे चली गई हैं, तो फ्यूचर जो है वो हमारा सारा टेक्नोलॉजिकल बेस होगा।
डेफिनेटली
और हमारे जो यंग जनरेशन है which is sixty eight percent of the population of Pakistan, उसमें से अगर टेन परसेंट लोग भी आईटी में जाएं तो you can imagine कितने करोड़ बच्चे हैं या यंग जनरेशन होगी जो आईटी बेस्ड उनकी एजुकेशन होगी या उनका वर्क एनवायरनमेंट जो है वो आईटी बेस्ड होगा। तो उनको एक प्लेटफॉर्म देने के लिए हमने, हमारे चेयरमैन साहब का ये विजन था पहले से कि हम एक उनको प्लेटफॉर्म मुहैया करें एक जगह पे अंडर वन रूफ, जिसमें ना सिर्फ ऑफिस स्पेसेस हैं बल्कि हाई स्पीड इंटरनेट भी वहाँ पे लगे हुए होंगे, जो कि पहले पाकिस्तान में कभी इतनी स्पीड से किसी को किसी के पास भी नहीं है जो हम लेके आ रहे हैं वहाँ पे सिलिकॉन वैली में। और फिर एक यूनिवर्सिटी है सिर्फ आईटी की एजुकेशन की होगी, three to four thousand students की वो हम लेके आ रहे हैं। और फिर सिलिकॉन वैली में जो कि लैंड आपने बताया कि ज़्यादा है, इस वक्त हमारे पास चौबीस सौ कनाल जगह है जो हमने फ़िक्स की हुई है, और लाहौर में बारह सौ कनाल है, यहाँ पे चौबीस सौ कनाल है इस्लामाबाद में। और उसके अंदर टू स्टार जो सर्विस अपार्टमेंट भी हैं, और three star service apartment cum hotel भी हैं। क्योंकि ऐसे बहुत से लोग होंगे जो थोड़ा अरसे के लिए यहाँ आएंगे, कोई अमेरिका से आएंगे, कोई कराची से, लाहौर से आएंगे, वो यहाँ आके रहेंगे, अपना होमवर्क करेंगे, स्टडी करेंगे या कोई रिसर्च आर एन डी करेंगे, रिसर्च करेंगे, तो एक माह, दो हफ्ते, तीन हफ्ते रहना चाहते हैं, तो वो हमने पूरी उनको एक पूरा बैकअप देने के लिए ये जो हमारा सिटी है ये भी सेल्फ सस्टेनेबल है, मगर Silicon Valley itself self sustainable है। वहाँ एजुकेशन भी है, वर्क स्पेस भी है और लिविंग स्पेस भी है। तो आप वहाँ रह के हर within the same environment आप आ, सब चीज़ें एंजॉय कर सकते हैं। तो ये एक देखिए नेक्स्ट ये फ्यूचर की रिक्वायरमेंट है।
वैसे भी सर 2018 से 2021 तक अभी जो एक्सपोर्ट्स हैं हमारी आईटी की 840 मिलियन डॉलर थे 2018 में एक्सपोर्ट्स, और इस साल 3.3 ट्रिलियन 3.3 बिलियन डॉलर तक हमारी एक्सपोर्ट आईटी गई हैं। और वैसे भी फ्यूचर जो क्रिप्टो करेंसी जैसे होगी, और इस तरह दुनिया में सबसे जो पावरफुल मुल्क है that is America because of California, the Silicon Valley, जहाँ से वो इंडिया।
सिलिकॉन वैली इंडिया देख लें, इंडिया ने बहुत आगे चला गया हमसे। तो इस ये हमारा विजन जो है हमारे चेयरमैन साहब का कि हम एक आईटी चूँकि पाकिस्तान का फ्यूचर है और पाकिस्तान के जो यंग जो यूथ है उसका फ्यूचर है, तो उसको एक प्लेटफार्म ज़रूर हमने मुहैया करना है जो इन लोगों के लिए एक प्लेटफार्म होगा जहाँ सब लोग आके जो एंटरप्रेन्योर हैं आके अपना काम शुरू करें, बिजनेस स्टार्ट करें और अपने फ्यूचर को वहाँ पे तलाश करें।
चलें sir, very good initiative by CSC management.